Hi friends, welcome back to my channel women's health talk और हम यहाँ बात करते हैं वुमेंस के हेल्थ से रिलेटेड टॉपिक्स पर। तो आज की वीडियो हम बात करने वाले हैं Vaginal Discharge के बारे में। Vaginal Discharge अलग अलग तरह का होता है और ये यहाँ आज हम डिस्कस करेंगे पांच तरह के Vaginal Discharge, जिनके कलर और उनके टेक्सचर को देखकर आप पता लगा सकते हैं कि आपको कौन सा इन्फेक्शन हुआ है या यह कितने गंभीर है। तो इसके पहले मैं भी Vaginal Discharge पे एक वीडियो बना चुकी हूँ जिसमें मैंने बताया था Vaginal Discharge क्यों होता है, Vaginal Discharge होना अच्छी बात है या नहीं है। तो आज हम जो वीडियो लेकर आए हैं उसको शुरू करने के पहले बात कर लेते हैं आज के प्रोडक्ट ऑफ द डे के बारे में। तो फ्रेंड्स, ये है आज का product of the day Navratna Ayurvedic तेल ठंडा। तो गर्मी के सीजन में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं और जिन लोगों को साइनस की प्रॉब्लम है या एलर्जी है, जिनको सर्दी रहती है, उनको इसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए क्योंकि इसमें कुछ ऐसी जड़ी बूटियाँ होती हैं जो आपको थोड़ा सा और प्रॉब्लम बढ़ा सकती है। बाकी के सभी लोग इसको यूज़ कर सकते हैं। गर्मी के सीज़न में वो लोग भी कर सकते हैं जिनको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती है। तो इसमें नौ जड़ी बूटियाँ हैं जो आपको राहत देती है, आराम पहुँचाती है, तरोताज़ा करती हैं। तो इस तरह की ये इतने बोतल आती है और यहाँ पर कौन कौन सी समस्याओं में ये काम करता है ये लिखा हुआ है। थकान है, तनाव, सिर दर्द, माइग्रेन, निद्रा, बदन दर्द, जोड़ों का दर्द, असमय बालों का झड़ना, गंजापन से संबंधित डैंड्रफ, खुजली, छोटी मोटी जलन, कट, मोच मोच पे भी आप इसको यू लगा सकते हैं तो ये आपको राहत देगा। और यहाँ पर ये विश्व का नंबर वन तेल है, ठंडा तेल जो आयुर्वेदिक चीज़ों से बना हुआ है। तो यहाँ इसकी 300 सौ एम एल की ये बोतल है और इसकी एम आर पी एक सौ सत्तर रुपये है। तो आप चाहें तो इसको यूज़ कर सकते हैं, गर्मी के सीज़न के लिए बेस्ट होता है। और इसकी पैकेजिंग इस तरह के कार्डबोर्ड में आती है इनकी, और भी जो नया उत्पाद है उसका इन्होंने ऐड दे के रखा है। इस तरह की बोतल में आपको ये मिल जाता है। तो फ्रेंड्स, जो हमारा वेजाइना का एरिया होता है उसमें सर्विक्स से कुछ चिपचिपा सा पदार्थ निकलता है जो हमारी वेजाइना को ड्राइनेस, खुजली और इन्फेक्शन होने से बचाता है। पर इसका टेक्सचर कभी-कभी चेंज हो जाता है, कलर चेंज हो जाता है, इसमें कुछ स्मेल आने लगती है, तब हमें पता चलता है कि ये जो discharge है वो नॉर्मल नहीं है, एबनॉर्मल है। ऐसे में उसकी कंडीशन को देखकर हम पता लगा सकते हैं कि Vaginal Discharge किस बीमारी का symptoms हो सकता है। उसके कलर के हिसाब से उसके बारे में बहुत कुछ पता चलता है और यदि आप इसको गौर करेंगे तो आप इसका जल्द से जल्द ट्रीटमेंट ले सकते हैं।
तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहला होता है White गाढ़ा discharge. ये पनीर के जैसा हो सकता है, चिपचिपा थिक हो सकता है और इसमें आपको खुजली, जलन का अनुभव होता है। साथ साथ में आपको रेडनेस हो सकती है। तो यदि आपको इस तरह का discharge हो रहा है, काफ़ी गाढ़ा है, तो ये आपको yeast infection को इंडिकेट करता है कि आपको इन्फेक्शन हुआ है ईस्ट का। इसमें हमारे जो गुड बैक्टीरिया होते हैं वो कम हो जाते हैं और इन्फेक्शन बढ़ने पर इस तरह की खुजली, जलन, सूजन, इस तरह के symptoms आपको देखने को मिलते हैं। तो एक नॉर्मल है जो ज़्यादातर महिलाओं में होता है और इसका ट्रीटमेंट आपको जल्द से जल्द करा लेना चाहिए, नहीं तो ये इन्फेक्शन हमारे जो हमारा सिस्टम है वुमेंस का, उसके अंदर तक चला जाता है और फिर ये गंभीर रूप ले सकता है। दूसरा discharge होता है पीले रंग का discharge होता है। तो ये इन्फेक्शन पीले रंग का होता है, गाढ़ा होता है और ये बैक्टीरिया के कारण होने वाला इन्फेक्शन है और ये एक तरह का पस टाइप का होता है और ये आपके वेजाइना से discharge होता है। इसमें आपको गर्माहट लग सकती है, थोड़ा सा डिसीज़ को इंडिकेट करता है। साथ साथ में ये सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज़ भी हो सकती है, जिसके कारण से इस तरह का discharge आपको देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट होता है Brown कलर का discharge, जो कि आपका पीरियड के बाद आता है या ये स्पॉटिंग के रूप में हो सकता है या फिर आपको थक्के के रूप में हो सकता है। और ये होता है रेगुलर पीरियड होता है जिन लोगों को, उन लोगों को इस तरह का discharge हो सकता है। ये यूट्रस में किसी तरह का इन्फेक्शन के कारण या किसी तरह के पॉलिप्स बनने के कारण हो सकता है और साथ साथ में सर्वाइकल कैंसर का एक symptoms हो सकता है। तो ऐसा यदि आपको हो रहा है पीरियड के अलावा, तो आपको जल्द से जल्द गायनिक के पास जाना चाहिए, जल्द से जल्द इसका ट्रीटमेंट लेना चाहिए, बहुत खतरनाक होता है। तो नेक्स्ट जो हमारा discharge का टाइप है वो है green discharge. ग्रीनी discharge होता है, हल्का सा green कलर का आपको लग सकता है। तो ये इंडिकेट करता है कि आपको कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन हुआ है। यदि आप इसको गौर करेंगे तो इसके अलावा एक और जो होता है जिसके कारण से आपको ये green कलर का discharge होता है, वो होता है सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज़ के कारण, या ऐसा कोई रोग हो गया है तो उसके कारण से भी आपको ये green कलर का discharge देखने को मिल सकता है। तो यदि आपको green कलर का discharge हो रहा है, इसका सीधा सीधा मतलब है कि या तो आपको इन्फेक्शन हुआ है या फिर आपको सेक्सुअल डिसीज़ हुई है कोई सी, वो किसी के आपके पार्टनर के थ्रू भी हो सकती है। तो इसके जल्द से जल्द आपको ट्रीटमेंट लेना चाहिए। लास्ट जो होता है, नेक्स्ट होता है, वो होता है हमारा नेक्स्ट discharge, जिसकी हम White कलर का discharge, जो कि आपको खुजली हो सकती है, इसमें इरिटेशन हो सकती है, जो कि सबसे ज़्यादा नॉर्मल होता है। और ये कुछ दिनों बाद कुछ होम रेमेडीज से सही भी हो सकता है, यदि नहीं होता है तो इसके लिए डॉक्टर आपको कुछ मेडिसिन दे सकते हैं जो कि बैक्टीरिया के कारण होता है। और इसके अलावा एक discharge और होता है जो प्रेग्नेंट वुमेन्स होती हैं उनमें हो सकता है, वो होता है watery discharge. पानी के जैसे तरीके का आपका discharge होगा जिसमें कि स्मेल आ रही है और ये धीरे धीरे करके आपका बढ़ रहा है, तो ये आपके लिए ख़तरनाक है, आपकी बेबी के लिए भी ख़तरनाक है। तो यदि आपको ऐसा discharge हो रहा है, पानी जैसा आपका discharge हो रहा है, White कलर का हो रहा है और ये इसमें साथ साथ में स्मेल आ रही है और धीरे धीरे इसकी जो क्वांटिटी है वो बढ़ रही है, तो इसको जल्दी से जल्दी डॉक्टर को दिखाना चाहिए। और यही हमारी आज की वीडियो थी। तो I hope आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए सभी महिलाओं में। और।